हे गाइस व्हाट्सअप और आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Triggered Bollywood Wala पर। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी डिमांड करूंगा आप लोगों से आज मैं कि अगर आप वीडियो पूरा एंड तक देखने वाले हो और वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है ना, तो प्लीज उसको लाइक जरूर कर देना वीडियो को, और आपका कीमती टाइम निकालकर थोड़ा सा फीडबैक जरूर देके जाना कि वीडियोज में मैं और क्या चेंजेस कर सकता हूं, किन किन टॉपिक्स पर वीडियो बना सकता हूं, या आप कौन सा वीडियो चाहते हैं जो मैं आप लोगों के लिए बनाऊं। और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज उस सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि आप लोगों के सब्सक्राइब करने से मुझे मिलता है जोरदार वाला मोटिवेशन, हिम्मत, जिससे मैं और ज्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकूं। और ये आप ही लोगों का प्यार और सपोर्ट है कि हमारा चैनल जो मैंने ऐसे ही शुरू किया था, कुछ ज्यादा नहीं सोचा था, आज 600 सब्सक्राइबर्स पर पहुंच रहा है। आगे हम इसे और आगे लेकर जाएंगे। आज मैंने देखा t series ने लॉन्च किया है भीड़ का अनाउंसमेंट। भीड़ का अनाउंसमेंट मतलब एक नई मूवी है जिसका नाम है भीड़। anubhav sinha इसके डायरेक्टर हैं। जब मैंने इसका शुरुआत में टीजर देखा तो वही मुझे भीड़ दिखी, बहुत सारे लोग भाग रहे हैं, कोई बस पर चढ़ रहा है तो कोई ट्रेन पर चढ़ रहा है, पुलिस इन पर डंडे बरसा रही है, एकदम अफरा तफरी मची हुई है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है। एंड मुझे लिटरली ये लगा कि ये भी एक वही स्टोरी पर बेस्ड मूवी होगी जो कि पार्टीशन के टाइम की होगी, है ना, 1947 के आसपास की, जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ। लेकिन जैसे जैसे टीजर आगे बढ़ा तो लिटरली मैं शॉक्ड रह गया और ये मुझे अंदर से किक दी कि यार ये मूवी देखने बनती है कि ये एक्चुअली विजुअल्स 1947 के नहीं बल्कि 2020 के थे। जी हाँ, जब कोविड का आउटब्रेक हुआ था इंडिया के अंदर, तब यहां पर एक ऐसा सिनेरियो देखने को मिला था कि हम लोग तो लॉकडाउन में घरों में बंद थे, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग थे जो लिटरली भाग रहे थे। अब ये लोग क्यों भाग रहे थे, पीछे एक छोटी सी लाइन बोली जाती है बैकग्राउंड में जो इस चीज को बताती है। वो कुछ ऐसी लाइन होती है कि हमें पता ही नहीं था कि हम इस जगह पर रह रहे हैं लेकिन काम कर रहे हैं, लेकिन ये जगह हम लोगों की कभी थी नहीं। मतलब बिहार का एक अगर कोई मजदूर जो कि महाराष्ट्र में काम कर रहा है तो उसे वहां से खदेड़ के वापस बिहार भगाया जा रहा था। ऐसा कुछ सिनेरियो उस समय डेवलप हो गया था भारत के अंदर, और ये उस पर्टिकुलर टॉपिक पर बनी हुई मूवी है। और सच में ये एक बहुत अच्छा टॉपिक है जो बॉलीवुड ने उठाया है, anubhav sinha ने उठाया है। खैर अगर हम इस मूवी के डायरेक्टर anubhav sinha की बात करें तो बंदा शुरू से अलग अलग टाइप की मूवी लाने के लिए फेमस है, भले ही वो कैश मूवी हो या वो 10 मूवी हो या वो आर्टिकल 15 हो या अनेक हो। खैर इनकी पिछली मूवी अनेक इतना ज्यादा अच्छा इंपैक्ट नहीं क्रिएट कर पाई थी, लेकिन हम किसी भी मूवी को उसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बजाय उसके कंटेंट के ऊपर जज करें तो ज्यादा बेहतर होगा। और anubhav sinha का कंटेंट हमेशा बहुत अच्छा होता है। इनकी रावण मूवी तो याद होगी, उस समय भले ही उसके वीएफएक्स की बहुत खिल्ली उड़ाई गई हो, लेकिन आज के समय में आदि पुरुष के वीएफएक्स को जब आप रावण से कंपेयर करोगे तो आप बोलोगे वो मूवी बहुत समय के बहुत आगे बनी थी। तो anubhav sinha एक बहुत अच्छे लेजेंडरी डायरेक्टर हैं। और अगर हम इस मूवी की स्टार कास्ट देखें तो rajkummar rao, Bhumi Pednekar, पंकज त्रिपाठी, दिया मिर्जा जैसे ए क्लास इसके अंदर एक्टर्स काम करने वाले हैं। तो इस मूवी का ट्रेलर आना बाकी है, लेकिन 24 मार्च को ये मूवी रिलीज हो जाएगी। इनफैक्ट इस मूवी का एक पॉइंट मैं आपको और बताना चाहूंगा कि शुरुआत में तो इसका जो टीजर था वो कलर में चल रहा था, लेकिन बाद में ये पता चलता है कि मूवी ब्लैक एंड व्हाइट में रिलीज होने वाली है। यानी आपने द वायरल फीवर की कोटा फैक्ट्री नाम की जो वेब सीरीज देखी होगी वो भी पूरी ब्लैक एंड व्हाइट में थी, लेकिन उसका कंटेंट इतना बढ़िया था कि आपको फील ही नहीं हुआ कि यहाँ पर कलर्स की जरूरत है। शायद ये मूवी भी उस तरीके से ब्लैक एंड व्हाइट में रिलीज होने वाली है, क्योंकि वो जो टाइम पीरियड था वो भारत के लोगों के लिए एक सच में ब्लैक एंड व्हाइट वाला दौर ही था। तो अब इस मूवी से एक्सपेक्टेशंस तो बहुत हाई है, लेकिन सिर्फ कंटेंट लेवल पर, बिजनेस लेवल पर यह मूवी अच्छा करे ना करे, लेकिन मूवी अच्छी होने वाली है, ऐसा मेरा दिल कह रहा है। तो खैर आप लोगों का इस टीजर के बारे में क्या ख्याल है, टीजर देखा या नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Triggered Bollywood Wala आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाएगा, तो वहां पर भी हमें फॉलो कर लेना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।